स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में। हर्षित यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कपड़ों पर इन लेटर्स का मतलब क्या होता है। तो जब भी हम ऑफलाइन मार्केट से कुर्ती खरीदते हैं या फिर ऑनलाइन एप्लीकेशन से कुर्ती खरीदते हैं, Meesho app, Flipkart app, Amazon, Ubuy, तो वहाँ पर हमें X L, double X L, triple X L इस तरीके से लेटर्स लिखा हुआ आता है, वो हमारी साइज़ पर डिपेंड करता है। तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि इन लेटर्स का मतलब क्या होता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दो कि अभी तक आपने हमारे दूसरे चैनल टेलरिंग ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सब्सक्राइब जरूर करें।
यहाँ पे मैं एक बात और क्लियर कर दूं कि यहाँ पे जो मैं ले, जो लेटर्स का मतलब बता रहा हूँ वो चेस्ट, कमर और हिप साइज होएगा, वो सिर्फ लेडीज़ के लिए वर्क करेगा। अगर आप जेंट्स यानी मेंस वेयर देखना चाहोगे, शर्ट या पैंट फॉर्मल, तो उसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो वहाँ हमारे चैनल पर विजिट करके वो वाला वीडियो देख लेना। यह सिर्फ आपका ladies kurti, dress, jumpsuit, tops, jacket और टी शर्ट और पैंट, प्लाजो, स्कर्ट और शरारा, इसमें ही वर्क करेगा। अगर जेंट्स देखना चाहते हो तो उसका भी वीडियो हमने बना दिया हुआ है, वो आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हो। तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि इसका मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे वीडियो आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि आपको किस तरीके से नापना है। तो यहाँ पे आप डिस्प्ले ऊपर देख रहे हो कि चेस्ट, कमर और हिप इस तरीके से होती है। अगर आप खुद से नहीं नाप नाप सकते तो आप टेलर के वहाँ जाके नापा सकते हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो देखिए एक आपको इंच टेप लेनी है और ये जो इंच टेप है वो आपको आसानी से जहाँ पे टेलरिंग मटेरियल्स मिलता है वहीं से आपको मिल जाएगी। और ये हमारा हो जाने के बाद आपको एक अपनी सिंपल कुर्ती लेनी है जो आपको एकदम परफेक्ट होती हो। तो यहाँ पे ये एक कुर्ती है तो उसको हम यहाँ पे इस तरीके से और फिर आप एक इंच टेप लेंगे और यहाँ से आप इस तरीके से नापेंगे। तो ये हमारी हो रही है यहाँ पे साढ़े अठारह इंच। तो यहाँ पे ये हमारी है थर्टी सेवन इंच, उसका डबल करना पड़ेगा जो पीछे का पार्ट भी है। और यहाँ पे नापने के बाद यहाँ पर हमारी आएगी कमर, तो यहाँ से हम इसकी कमर नापेंगे तो ये यहाँ पे अठारह इंच है। और उस तरीके से जहाँ पे ये जो कट होते हैं वहाँ पर रख के यहाँ पे थोड़ा डार्क है, इसके लिए आपको शायद से दिखने में परेशानी हो रही होगी। तो यहाँ से हम इसका इस तरीके से नापेंगे, ट्वेंटी वन इंच है, यानी ये 42 इंच है। तो आप इस तरीके से नाप कर सकते हैं। अभी हम आगे वीडियो में इनका मीनिंग समझते हैं और कौन सी हिसाब से कौन सी साइज़ होती है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चार्ट तैयार किया हुआ है। तो यहाँ पे साइज़ लिखा है, यहाँ पे चेस्ट लिखा है, यहाँ पे कमर लिखा है और यहाँ पर हिप लिखा है। तो साइज़ यहाँ पे मैं जो लेटर्स है वो यहाँ पर लिखूँगा, चेस्ट साइज़ यहाँ पर, कमर और यहाँ पे हिप। ये जो है वो हमारी एक नॉर्मली नेचुरल साइज़ रहेगी। तो देखिए ये किस में वर्क करेगा, kurta, dresses, jumpsuit, tops, jacket और टी शर्ट। याद रहे कि ये सिर्फ लेडीज़ कुर्ती के लिए है, यानी लेडीज़ लोग के लिए है। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे लिखते हैं एक्स एस, इसका मतलब होता है एक्स्ट्रा स्मॉल। और यहाँ पर जो चेस्ट साइज आएगी वो आएगी थर्टी टू इंच, कमर आएगी ट्वेंटी फाइव इंच और यहाँ पे हिप आएगी वो आएगी thirty five inch. Extra small हो जाने के बाद आता है हमारा एस वर्ड। तो यहाँ पर जो आएगी वो आएगी थर्टी फोर इंच, कमर ट्वेंटी सिक्स इंच और हिप थर्टी सिक्स इंच। और ये हो जाने के बाद अभी यहाँ पर आता है मीडियम साइज़। तो मीडियम के लिए एम वर्ड्स होता है। थर्टी सिक्स इंच चेस्ट साइज़ आएगी, ट्वेंटी एट इंच कमर साइज़ आएगी और थर्टी एट हिप साइज़ आएगी। और फिर आता है एल। एल का मतलब होता है लार्ज। थर्टी एट चेस्ट, तीस इंच कमर और चालीस इंच हिप। इसके बाद आता है हमारा एक्स एल यानी एक्स्ट्रा लार्ज। चालीस चेस्ट आएगी, थर्टी टू कमर आएगी और फोर्टी टू हिप्स आएगी। और फिर आता है टू एक्स एल यानी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लार्ज। यहाँ पर आएगी फिर forty two inch chest, thirty four inch, forty four hip. और फिर वापस से आएगा थ्री एक्स एल और फिर यहाँ पे फोर एक्स एल। इस तरीके से ये बढ़ता जाएगा। और यहाँ पर आएगा फोर्टी फोर, यहाँ पे फोर्टी सिक्स आप लिखेंगे। यहाँ पे थर्टी सिक्स इसकी कमर आएगी और यहाँ पर फोर्टी सिक्स हिप्स आएगी। फोर एक्स एल में फोर्टी सिक्स चेस्ट आती है, थर्टी एट कमर आती है और फोर्टी एट हिप्स आती है। तो ये तो हमारा हो गया कुर्ती और ड्रेस का नाप। अभी हम यहाँ पे पैंट, प्लाजो, स्कर्ट और शरारा इसका नाप लेंगे। तो उसके लिए भी यहाँ पे मैं लिखूँगा एक्स एस यानी एक्स्ट्रा स्मॉल। यहाँ पर जो कमर आएगी वो आएगी ट्वेंटी फोर इंच। कमर आप किस तरीके से नापेंगे वो आप वीडियो में देख सकते हो। और यहाँ पे हिप्स आएगी वो आएगी थर्टी फाइव इंच। और यहाँ पे आएगा स्मॉल साइज़, स्मॉल साइज़ में ट्वेंटी सिक्स इंच आएगी, थर्टी सिक्स हिप्स आएगी। फिर आएगी हमारी मीडियम, यहाँ पर ट्वेंटी एट इंच कमर और थर्टी एट इंच हिप्स। और फिर आएगी लार्ज तीस इंच और यहाँ पे चालीस इंच। ये एक नॉर्मली नाप है आपका, यहाँ पे आगे पीछे हो, हो सकता है तो ये भी हमारा चलेगा। लेकिन सम, समझ लीजिए कि यहाँ पे तीस और यहाँ पे थर्टी एट है तो भी आपको लार्ज ही लेना है।
फिर आता है एक्सएल, यहाँ पर होएगी थर्टी टू इंच और यहाँ पे फोर्टी टू इंच। अभी देखिए यहाँ पर भी एक्सएल एक्सएल, यहाँ पे चेस्ट नहीं देखना थर्टी टू फोर्टी टू, ये अभी हमारा इस तरीके से हो, होता जाएगा। यहाँ पर टू एक्सएल है तो यहाँ पे हमारा टू एक्सएल में थर्टी फोर इंच और यहाँ पे फोर्टी फोर इंच, तो यहाँ पर भी वही वर्क करेगा। तो यहाँ पे अभी थ्री एक्सएल होता है तो यहाँ पर थर्टी सिक्स इंच कमर होएगी, फोर्टी सिक्स इंच। ये थर्टी सिक्स आपको कमर देखनी है, यहाँ पर आप थोड़ा उन्नीस बीस हो सकता है तो भी चलेगा। अगर यहाँ पे फोर्टी एट रहती है तो आपको फिर थर्टी सिक्स का नहीं चलेगा, ये बात आप खास ध्यान रखिएगा। तो आपको फोर एक्सएल ही लेना पड़ेगा, फोर एक्सएल थर्टी एट और यहाँ पर फोर्टी एट। तो ये सारा था। तो ये ये जो वर्ड्स होते हैं उसका यही मीनिंग होता है। आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। वो तो ये वीडियो आपको कैसा लगा वो नीचे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।